कल 1 जून 2021 से देश में लागू होने जा रहे हैं ये पाँच बड़े नियम, आपकी जेब पर होगा सीधा असर। जी हाँ दोस्तों, कल से जैसे कि नया महीना शुरू होने जा रहा है और नया महीना शुरू होने के साथ में ही देश में कुछ नए नियम लागू होने जा रहे हैं जिनका असर आपकी जेब पर सीधा पड़ने वाला है। तो कौन कौन से नियम है उनके बारे में पूरी जानकारी video में दी जाएगी, तो video का बिना स्किप किए लास्ट तक जरूर देखें। एक जून से सरकारी काम में बहुत कुछ बदलने जा रहा है, इसका सीधा असर आपकी जेब पर होगा। एक जून से बैंक के काम, एलपीजी सिलेंडर के दाम, हवाई किराया, बचत योजनाओं पर ब्याज और इनकम टैक्स फाइलिंग के नियम बदलने जा रहे हैं और आपको आगे डिटेल्स यहाँ पर बताया जाएगा कि क्या-क्या बदलाव यहाँ पर होने जा रहा है। तो नए नियमों के अनुसार सबसे पहला बड़ा बदलाव यहाँ पर होने जा रहा है कि इनकम टैक्स ई फाइलिंग का सिस्टम बदलने वाला है। तो इनकम टैक्स विभाग अगले महीने टैक्स पेयर्स के लिए एक नया web portal लॉन्च करने वाला है। नए पोर्टल के लॉन्च होने के बाद टैक्स पेयर्स के लिए इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करने का प्रोसेस पहले से काफ़ी सरल और आसान हो जाएगा। मौजूदा web portal 1 जून से लेकर 6 जून तक बंद रहेगा। इसके बाद 7 जून को नया ई फाइलिंग पोर्टल लॉन्च कर दिया जाएगा, यानी कि 1 जून से लेकर 6 जून तक आप इनकम टैक्स से जुड़ा हुआ किसी भी प्रकार का काम वेबसाइट पर नहीं कर पाएंगे और उसके बाद में 7 जून से नया web portal सभी के लिए लॉन्च कर दिया जाएगा और आप जो भी आपका काम है इनकम टैक्स से जुड़ा हुआ वो कर पाएंगे। दूसरा बड़ा नियम यहाँ पर प्रोविडेंट फंड के नियमों में हो रहा है बड़ा बदलाव। तो यहाँ पर प्रोविडेंट फंड जो कि कर्मचारियों से जुड़ा हुआ है और 1 जून से प्रोविडेंट फंड के नियमों में बदलाव होने जा रहा है, जिसका सीधा असर कर्मचारियों की जमा पूंजी पर पड़ने वाला है। नए नियम के मुताबिक अब कंपनी को अपने कर्मचारियों का अकाउंट आधार कार्ड से लिंक कराना जरूरी होगा। यह नियम 1 जून 2021 से लागू होने जा रहा है। अगर आधार से PF खाता लिंक नहीं होता है तो कंपनी की तरफ से PF में जुड़ने वाली राशि रुक सकती है। इसका सीधा असर आपकी जमा पूंजी पर पड़ने वाला है। तो 1 जून 2021 के बाद प्रोविडेंट फंड अकाउंट को आधार कार्ड से लिंक करना जरूरी कर दिया गया है। उसके बाद में सिलेंडर के दामों में होने जा रहा है बड़ा बदलाव। तो हर महीने एलपीजी सिलेंडर के दामों में परिवर्तन होता है। 1 जून को भी इसमें बदलाव देखने को मिलेगा। तेल कंपनियां एलपीजी सिलेंडरों के दामों में हर महीने बदलाव करती हैं और लिहाजा 1 जून से हमें सिलेंडर के दामों में कुछ बदलाव देखने को मिल सकता है। अंदाज़ा यहाँ पर यही लगाया जा रहा है कि सिलेंडर महंगा होने वाला है कल 1 जून 2021 से। उसके बाद में फ्लाइट के किराए पर भी पड़ेगा असर। तो सरकार के एक आदेश के मुताबिक 1 जून से हवाई सफ़र महंगा होने जा रहा है। सरकार ने हवाई किराए की न्यूनतम सीमा को 16 परसेंट तक बढ़ाने को हरी झंडी दे दी है। अब बढ़ोतरी 13 से लेकर 16 परसेंट तक होगी। इसका सीधा असर हवाई किराए पर देखने को मिलेगा। महंगे टिकटों पर इसका असर कम पड़ेगा, लेकिन सस्ते टिकट महंगे हो जाएंगे। हवाई किराए की निचली सीमा को बढ़ाने का सीधा असर सस्ते टिकट पर देखने को मिलेगा और इसका प्रभाव उन लोगों पर पड़ेगा जो कि कम डिस्टेंस की यात्रा करते हैं, उनको अब यहाँ पर ज़्यादा पैसा देना पड़ेगा, यानी कि हवाई किराए में भी तेरह तेरह परसेंट से लेकर सोलह परसेंट तक की बढ़ोतरी देखने को मिलेगी एक जून 2021 से। उसके बाद में ब्याज दरों में भी हो रहा है बड़ा बदलाव। तो छोटी बचत की योजनाओं पर ब्याज दर में बदलाव होने वाला है। पिछली बार भी हुआ था, लेकिन भारी विरोध के चलते इसे रोक दिया था और पिछली बार चुनाव को देखते हुए भी नई दरें रोक दी गई थी, लेकिन इस बार संभावना यहाँ पर यह है कि नई दरें लागू कर जाएंगी की जाएंगी और बदलाव के बारे में सरकार की तरफ से आदेश जारी कर दिया जाएगा। यानी कि जो विभिन्न प्रकार की small saving schemes हैं उन पर भी ब्याज की दरें घट सकती हैं। उसके बाद में बैंक ऑफ बड़ौदा में यदि आपका खाता है तो 1 जून से पे यानी पॉजिटिव पे सिस्टम लागू होने जा रहा है बैंक ऑफ बड़ौदा में। तो बैंक ऑफ बड़ौदा 1 जून से चेक पेमेंट के नियम बदलने जा रहा है। बैंक की तरफ से 1 जून से पॉजिटिव पे सिस्टम लागू कर दिया जाएगा और बैंक की तरफ से कहा गया है कि चेक पेमेंट में फर्जीवाड़े को देखते हुए पॉजिटिव पे कंफर्मेशन लागू किया जा रहा है और यह सिस्टम पचास हज़ार रुपये के चेक से ऊपर के चेक के लिए लागू होंगे। इसका फ़ायदा लेने के लिए बैंक को पहले कंफर्म कराना होगा और कस्टमर बैंक को कुछ ज़रूरी सूचनाएं देनी होंगी, तभी जाकर यह सुविधा मिलेगी। यानी कि अब बैंक ऑफ बड़ौदा में भी पॉजिटिव पे सिस्टम लागू हो जाएगा, जिसका कि फ़ायदा लेने के लिए एक ग्राहक को कुछ जानकारी बैंकों को देनी होंगी। तो ये कुछ ऐसे नियम हैं जो कि 1 जून 2021 से देश भर में लागू होने जा रहे हैं, जिनका कि असर सीधा आपकी जेब पर पड़ने वाला है। तो फिलहाल इस video में इतना ही। video को अधिक से अधिक लाइक और शेयर करें, जिससे आपके दोस्त भी इन नए नियमों के बारे में जान सकें। चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर दें हर एक लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले देखने के।